नमस्कार दोस्तो आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल में दोस्तो आज की वीडियो में हम आपको चावल से बोले नात के लिए किये जाने वाला एक ऐसा उपाय बताएंगे जिसे करने से थोड़े ही समय में आपकी सभी मनोकामनाई पूर्ण हो जाएंगे माना जाता है कि इस उपाय को करने से पूरे साल ही आपके पास जम कर पैसा आता है पूरे साल आपके पास पैसों की कोई कमी नहीं रहती है बोले नात की किरपा से सभी कष्ट दूर हो जाएंगे सभी बिगडे कारे भी बनने लगेंगे दोस्तों देवों के देव महादेव ये एक मातर ऐसे भगवान है जिसकी पूजा हर कोई व्यक्ति करता है चाहे वो मनुष्य हो, देवता हो मनुष्य से जीवन में उत्पन हुआ शीन से शीन व्यक्ति हो या फिर चर अचर राक्सस या देट्य क्यों ना हो यहां तक की पसूपक्सी वे जानवर भी बोले नात की पूजा करते हैं जब तक दुनिया कायम है तब तक महादेव शिवशंकर की महीमा गाई जाती रहेगी शिवपुरान के अनुसार केवल महादेव शिवशंकर भोले नात ही ऐसे भगवान है जो कि थोड़ी सी पूजा मातर से ही प्रसंद होकर अपने भगतों को मनुवांचित फल परदान करते हैं शिवपुरान के अनुसार कहा गया है कि भगवान शिवशंकर की पूजा यदि सच्चे हिर्दे से की जाए तो मनुष्य को सभी पापों से मुक्ती मिल जाती है सभी कष्ट भगवान हर लेते हैं और मनुकावनाओं की पूर्ती होती है इसे दोस्तों एक बार कमेंट बॉक्स में हर अर्महादेव शिवशंकर भोले नात अवश्य लिग दीजिए और अगर अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप पहले से सब्सक्राइब अवश्य कर लें क्योंकि हम हर रोज लाते रहते हैं ऐसा ही वीडियो जिनसे आप अपने जीवन को सुखमई बना सकते हैं और जी सकते हैं एक सुखमई जीवन बोले नात इतने बोले हैं कि अपने सभी भक्तों पर समान किर्पा बरसाते हैं इसलिए मन जाता है जो को व्यक्ति भगवान शिव शंकर को शीगर प्रसन करना चाहता है उसे सुबह प्रात्यकालिन शीगर उठकर के बोले नाथ की पूजा करनी चाहिए जब भी आप भगवान शिव शंकर की पूजा करें तो माता पारवती, नंदी, गणेश और कार्तिके की पूजा भी अवश्य करें यानि समस्तस्रिव परिवार की पूजा भी अवश्य करें भगवान को अक्षत, बेलपत्र, आकड़े या धतूरा ये सभी वस्तुएं बहुत प्रिये हैं इसलिए जब भी आप इनकी पूजा करें तो अवश्य इनमें से कुछ ना कुछ अवश्य चड़ाएं दोस्तों अगर आप पैसों की कमी से परिशान है आपके गर आर्थिक तंगी चल रही है धन की हानी होती रहती है तो धन समबंदी सभी परकार की समस्याओं को दूर करने के लिए और धन प्राप्ति के योग बनाने के लिए हम आपको आज की वीडियो में चावल से करने वा देनात एक बार अवश्य लिख दीजिए और वीडियो अगर अच्छी लगे तो आप इसे लाइक करें शेयर करना ना भूले साथ अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो पहले आप चैनल को सब्सक्राइब भी अवश्य कर लें क्योंकि हम हर रोज लाते रहते हैं ऐसे ही जबरदस वीडियो जिन से आप अपने जीवन को सुख मई बना सकते हैं और जी सकते हैं एक सुख में जीवन क्योंकि दोस्तों वगवान शीवशंक्र की किरपा से धनलाव के योग बनते हैं और धन पराबति अचानक सही आपके पास होने लग किकी किशी शिव मंदिर में जाना है, इस उपाइप को करने के लिए आप थोड़ यसे चावल ले। दोस्तो, सास्तरों के अनुसार वैसे तो इस उपाय को करने के लिए आपको कम से कम आदा किलो चावल लेने चाहिए, लेकिन अगर आपके घर में कोई आर्थिक समस्या है, आप नहीं ले सकते हैं, तो आप इस उपाय को एक मुठी चावल से भी कर सकते हैं, जब भी आप जिस वो ये खंडित चावल इस्तमाल नहीं करने चाहिए, इसलिए इस पूजा में भी आपको इस बात का ध्यान रखना है, कि जो चावल आप ले रहे हैं, वे साबुत होने चाहिए, तूटे फूटे या खंडित नहीं होने चाहिए, क्योंकि दोस्तो, साबुत चावल पूनता वे पवित्रता का परतीक माना जाता है, फाबुत चावल को ही अक्षत कहा जाता है, अक्षत के बिना कोई भी पूजन अधूरा रहता है, दोस्तो, वैसे तो बगवान शिव शंकर की किसी भी रूप में आप पूजा कर सकते हैं, लेकिन आप ऐसे मंदिर में जाएं, जहां आपको भोले ना की शिवलिंग का सुद्जल से अविशे करना है, यानि की सुद्जल से उनका अविशे करके उन्हें इस नाना दिकराई, यदि आपके घर में गंगाजल मौजूद है, तो आप गंगाजल भी इस जल में मिला सकते हैं, दूद, दही, शहद, आदी इन आया गया है कि शिवलिंग का अविशे करने के बाद, शिवलिंग को अपने दोनों हातों से रगडने से, आपके हस्त में, यानि कि आपके हात में, जो भी दुरभागे की रेखाए हैं, वे मिट जाती हैं, इसलिए आप अविशे के बाद, अच्छे से शिवलिंग को इस प्रकार से की गई पूजा से आपका भागय उद्य अवश्य होता है लेकिन दोस्तो इस बात का ध्यान रखना है कि शिवलिंग को रगडने वाला कारे केवल पुरुष ही करें इस्त्रियाँ वे कन्याएं शिवलिंग के स्पर्स से दूर रहें शिवलिंग के रूप में भगवान शिवशंकर घोर तपश्या में लीन रहते हैं इसलिए महिलाओं वे कन्याओं को शिवलिंग को स्पर्स करने से मनाई है केवल पूरुष मातरी शिवलिंग को स्पर्स कर सकते हैं और उनको रगड़ सकते हैं अच्छे प्रकार से शिवलिंग का अविशेक और रगणने के बाद आप अपने दाहिने हाथ यानि सीधे हाथ की मुठी में चावल लें और ओम नमस्षिवाई इस मंतर का जाब करते हुए शिवलिंग पर अवस्य चड़ा दें एक बार जाब करके आप एक मुठी चावल या लक्षमी का नमस्कार करें और हाथ जोड़ करके पूर्ण स्विपरवार के समक्स्त बैठ जाएं और अपनी धन संबंदी सभी समस्याओं को दूर करने के लिए प्रार्तना करें यदि संबभ हो तो प्रार्तना करने के बाद ओम नमस्षिवाई मंतर का 108 वार यानि एक माला जाप अवश्य करें इस उपाए में एक रहस्य है कि आपको थोड़े से चावल बचा लेने हैं और बचे हुए चावलों को ऐसी जगह पर डाल देना है जहां पर पक्षी आते हों और वे चावल पक्षी खा लें दोस्तों ये उपाए इतना सा कारे करने के बाद ही सानी थी वे सब भी आपके बहुत जल्दी सुन लेते हैं तो दोस्तों आज की इस वीडियो में क्यावल इतना है कल फिर आप से मुलाकात होगी एक और नई वीडियो के साथ तब तक के लिए दे में जादे धन्ने बाद कमेंट में लिखना न भूलें जै बचरंग बली जै मातादी जैमालक्षमी हरर महादेव